वाइफ जेनेलिया की प्रेगनेंसी पर सामने आया रितेश देशमुख का जवाब। जी हाँ दोस्तों, वाइफ जेनेलिया की प्रेगनेंसी की खबरों के बीच अब रितेश देशमुख ने चुप्पी तोड़ी है और दुनिया को बता दिया है कि जेनेलिया प्रेग्नेंट हैं भी या नहीं। वेल आपको बता दें दोस्तों कि रितेश देशमुख और जेनेलिया डिसूजा जो हैं वो बॉलीवुड के बहुत ही क्यूट कपल्स में से एक माने जाते हैं। साल 2012 में दोनों ने शादी की और तब से ही इनकी जो केमिस्ट्री है वो लोगों को खूब पसंद आती है। लेकिन पिछले दिनों जेनेलिया एक फैशन स्टोर के लॉन्च में पहुंची थी, जहां उनके लुक को देखकर उनकी प्रेगनेंसी की अफवाहें शुरू हो गईं। दरअसल लुक ही कुछ ऐसा था जेनेलिया का। उन्होंने मिनी ड्रेस पहनी थी पर्पल कलर की, जिसमें उनका पेट साफ नजर आ रहा था और सोने पे सुहागा ये हुआ कि वो बार-बार अपने पेट पर हाथ रख रही थी। ऐसे में सोशल मीडिया पर हर तरफ ये कयास लगने शुरू हो गए कि जेनेलिया प्रेग्नेंट है, वो भी तीसरी बार। हालांकि अब सामने आकर रितेश देशमुख ने सब कुछ साफ कर दिया है। रितेश देशमुख ने पूरी दुनिया को बता दिया है कि जेनेलिया डिसूजा प्रेग्नेंट हैं भी या नहीं। तो क्या कुछ कहा है रितेश देशमुख ने, ये हम आपको इस वीडियो में बताते हैं। लेकिन पहले आपसे हमारी ये रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल पर इसी तरह अपना प्यार बरकरार रखिए, हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए। एक हज़ार सब्सक्राइबर दोस्तों हमारे पूरे हो गए हैं और आपके प्यार की बदौलत ये सब कुछ हुआ है। आगे भी अपना प्यार इसी तरह बनाए रखिए। ये वीडियो सबको शेयर कीजिए, ये चैनल सबको शेयर कीजिए। इस चैनल पर अलग-अलग तरीके की बॉलीवुड और टीवी से जुड़ी खबरें मैं आपके लिए लाती रहूंगी। तो अब आपको बताती हूँ कि रितेश देशमुख ने आखिर क्या कहा है अपनी वाइफ जेनेलिया की प्रेगनेंसी पर। तो भाई रितेश देशमुख ने साफ कर दिया है कि जेनेलिया प्रेग्नेंट नहीं है। जी हाँ दोस्तों, रितेश देशमुख ने खुद अपने सोशल मीडिया हैंडल के जरिए ये बात क्लियर की है कि ये जो अफवाहें सोशल मीडिया पर जेनेलिया की तीसरी बार प्रेगनेंसी को लेकर उड़ रही हैं, इनमें कोई सच्चाई नहीं, ये सरासर झूठ है। दरअसल रितेश देशमुख ने अपने इंस्टाग्राम पर एक सोशल मीडिया का स्क्रीनशॉट शेयर किया है, जिसमें जेनेलिया के प्रेग्नेंट होने की बात कही जा रही है और उसके स्क्रीनशॉट में कैप्शन में रितेश देशमुख ने बड़े ही मज़ेदार अंदाज में लिखा कि वो चाहते तो हैं कि दो तीन बार वो पिता बने, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं है, ये सरासर झूठ है। तो भाई रितेश देशमुख ने ये स्क्रीनशॉट शेयर कर कर बता दिया है दुनिया को कि ये जो खबरें आ रही हैं सोशल मीडिया पर, इनमें कोई सच्चाई नहीं है, बल्कि ये खबरें जो हैं वो बिल्कुल झूठी हैं। वैसे आपको हम बता दें दोस्तों कि ये अफवाहें क्यों उड़ी, इसकी वजह दरअसल जेनेलिया का लुक है। जेनेलिया दरअसल हाल ही में 9 सितंबर को एक फैशन स्टोर के लॉन्च पर पहुंची थी रितेश के साथ ही। उन्होंने पर्पल कलर की ड्रेस पहनी थी जिसमें वो काफी खूबसूरत लग रही थी। ये टीयर्ड ड्रेस थी जिसमें उनका पेट साफ विजिबल हो रहा था और बार-बार जेनेलिया का हाथ भी उनके टमी पर ही जा रहा था।
ऐसे में सोशल मीडिया पर कयासों का दौर शुरू हो गया कि जेनेलिया तीसरी बार भी प्रेग्नेंट है। दरअसल जेनेलिया की इस इवेंट में बॉडी लैंग्वेज कुछ और ही बयां कर रही थी, क्योंकि वैसे तो एक नज़र में देखने पर सबको ये लग रहा था कि ये वाकई बेबी बम्प है, लेकिन ऐसा नहीं है, जो कि अब रितेश ने क्लियर कर दिया है। बात करें जेनेलिया के इस लुक की, तो भाई हमें तो जेनेलिया का ये लुक काफ़ी क्यूट लग रहा था। हालांकि कहीं-कहीं से तस्वीरें देखने पर, वीडियो देखने पर ऐसा ज़रूर महसूस होने लगा था कि वाकई जेनेलिया जो हैं वो तीसरी बार प्रेग्नेंट हैं। लेकिन अब जब रितेश ने ये क्लियर कर ही दिया है कि इन खबरों में कोई सच्चाई नहीं है और वो तीसरी बार पिता नहीं बनने वाले हैं, तो भाई ये बात तो माननी पड़ेगी। लेकिन एक बात तो है कि रितेश ने जिस तरीके से जवाब दिया है दुनिया को, वो काफ़ी मज़ेदार लग रहा है और जिस तरीके से इन खबरों को उन्होंने पूर्ण विराम लगाया है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। वैसे अगर बात करें इन दोनों की, यानी रितेश और जेनेलिया की, तो आपको बता दें दोस्तों कि साल 2012 में ये दोनों शादी के बंधन में बंधे थे। इन दोनों ने एक दूसरे को करीबन 9 साल तक डेट किया और उसके बाद ही इनकी शादी हुई। साल 2014 में इनके बड़े बेटे रियान का जन्म हुआ और साल 2016 में छोटे बेटे राहिल का जन्म हुआ। तब से इनका परिवार पूरा कंप्लीट फैमिली है। आपको बता दें दोस्तों कि ये दोनों जेनेलिया और रितेश देशमुख दोनों ही अपने सोशल मीडिया पर अपनी फैमिली, अपने बेटों के साथ तस्वीरें शेयर करते रहते हैं। लेकिन गौर करने वाली बात एक ये भी है कि जब भी अपनी फैमिली के साथ कहीं स्पॉट होते हैं तो इनके बेटे पेपराजी को देखकर प्रणाम करते हैं, नमस्कार करते हैं, जिसकी, जिसकी, जिसकी काफ़ी तारीफ होती है सोशल मीडिया पर। सभी लोग इनके बेटे के संस्कारों को देखकर ये बोलते हैं कि भाई इनको काफ़ी अच्छे संस्कार दिए गए हैं, जो कि ये हाथ से जोड़कर नमस्कार करते हैं, जो काफ़ी लोगों का ध्यान अपनी तरफ खींचता है। लेकिन वापस अगर हम बात करें जेनेलिया की तीसरी बार प्रेगनेंसी की ये खबरें जो उड़ रही थी उन्हें लेकर रितेश का जो जवाब आया है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। भाई जिस तरीके से उन्होंने जेनेलिया की प्रेगनेंसी की खबरों का खंडन किया है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है, क्योंकि उन्होंने अपने कैप्शन में जिस तरह लिखा है ना कि वो 2-3 बार पिता और बनना चाहते हैं, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता अनफॉर्चुनेटली। अब सोशल मीडिया पर रितेश के इस प्रतिक्रिया की, इस रिएक्शन की काफ़ी तारीफें हो रही हैं, लोग तरह-तरह से रिएक्ट कर रहे हैं। लेकिन आपको बता दें दोस्तों कि एक तरह से जेनेलिया के इस लुक को देखने के बाद सबको ये लगने तो लगा था कि वाकई जेनेलिया प्रेग्नेंट है, क्योंकि इनका ब्लोटिंग टमी काफ़ी विजिबल था और बार-बार उनका हाथ भी पेट पर जा रहा था, जिसने लाजमी सी बात है लोगों के मन में, फैंस के मन में इनकी प्रेगनेंसी को लेकर सवाल उठा दिए। अब सोशल मीडिया पर आप तो जानते ही हैं कि जब जब लोगों को कुछ ना कुछ शॉर्ट शॉर्ट नज़र आ जाता है, कुछ पेट निकला हुआ हीरोइंस का नज़र आ जाता है, तो लोगों का कयासों का दौर शुरू हो जाता है प्रेगनेंसी को लेकर उन लोगों की, और जेनेलिया के साथ भी वही हुआ। हालांकि इस खबर में बिल्कुल नहीं है कोई सच्चाई, जो कि अब रितेश ने भी क्लियर कर दिया है। तो आप भी बताइए रितेश के रिएक्शन के सामने आने के बाद आपका क्या रिएक्शन है, हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। साथ ही ये भी बताइए कि जेनेलिया के लुक को देखने के बाद आपको भी लगा था ना कि वो प्रेग्नेंट है। अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में हमें जरूर दीजिए। साथ ही हमारे चैनल पर अपना प्यार यूं ही बरकरार रखिए, इसी तरीके से हमें अपना सपोर्ट करते रहिए। आपके प्यार की हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत है और आपके प्यार की वजह से ही हमारा चैनल आगे ग्रो करेगा।
इसी तरीके की टीवी और बॉलीवुड से जुड़ी खबरें लेकर मैं फिर हाजिर होंगी अपने नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।